बरसात का मौसम था। लगातार कई दिनों से मूसलाधार बारिश हो रही थी। रामू एक गरीब लड़का था जो बूट पॉलिश करने का काम किया करता था। बारिश की वजह से आजकल उसका काम बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा था। फिर भी वह रोज अपने काम के लिए निकलता, भीगता हुआ गली-गली घूमता, बस स्टॉप जाता, रेलवे स्टेशन जाता, लेकिन बारिश की वजह से किसी को भी जूते पॉलिश कराने की जरूरत नहीं हो रही थी।
बस करो भगवान, अब इस बारिश को रोक दो। आपको तो पता ही है, घर में बीमार माँ है, मुझे उसके इलाज के लिए पैसे भी चाहिए। अगर तू रोज इसी तरह बारिश करेगा तो मैं काम कैसे करूंगा?
वह दुखी मन से रेलवे के फुट ब्रिज को पार कर रहा था। तभी वहां पर उसे एक भिखारी दिखाई देता है जो इशारे से रामू को अपनी तरफ बुला रहा था। पहले तो रामू डर जाता है, लेकिन फिर सोचता है क्या पता उसे मदद की जरूरत हो, इसलिए वह उसे बुला रहा हो।
क्या हुआ बाबा, क्या तुम्हें किसी चीज की जरूरत है? नहीं प्यारे बच्चे, मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं है। मेरा ख्याल तो भगवान रखता है। मैं तो मस्त मौला इंसान हूं। मुझे तो तेरी फिक्र हो रही है। मैं कई दिनों से देख रहा हूं तू रोज इधर काम के सिलसिले में आता है, पर तुझे कोई काम नहीं मिलता। ऊपर से तू रोज पूरा भीगा हुआ रहता है। ये छाता मेरे किसी काम का नहीं है, तू इसे अपने पास रख ले। इस तरह रोज बारिश में भीगकर बीमार पड़ जाओगे। आपने मुझे रोज कैसे देख लिया? मैंने तो आज आपको पहली बार यहां पर देखा है। बेटा, मैं किसी को दिखाई नहीं देता, पर मैं सब पर नजर रखता हूं और सबको काम करते हुए देखता हूं। जहां मुझे लगता है कि मुझे अब उसकी मदद करनी चाहिए, मैं मदद कर देता हूं। जैसे कि तुम्हें अभी इस छाते की बहुत सख्त जरूरत है। ये लो, इसे रखो।
रामू छाते को ले लेता है। वह एक काले रंग का बड़ा सा छाता था। ब्रिज के नीचे उतरते वक्त रामू पलट कर देखता है तो वह भिखारी वहां पर नहीं था।
अरे, वो बाबा कहाँ चले गए? कितने अच्छे थे, खुद कितने गरीब थे, लेकिन फिर भी मेरी मदद करने के लिए मुझे ये छाता दे दिया।
रामू छाता खोल लेता है और तेज बारिश में अपने घर की तरफ निकलने लगता है। तभी वह बोलता है,
काश छाते के साथ आज मुझे काम भी मिल जाता तो माँ के लिए गर्मा गर्म कचौड़ी लेकर जाता। वो कितने दिनों से बीमार है, क्या पता उनका क्या खाने का मन करता है। रोज दाल का पानी पीकर सो जाती हैं।
रामू अभी सोचकर हटा ही था कि छाते के हैंडल पर गरम-गरम कचौड़ियां लटकी हुई नजर आती हैं। रामू डर के मारे हिल जाता है और फिर हाथ लगाकर कचौड़ी को देखता है। वह सचमुच में गर्मा-गर्म कचौड़ी थी।
हे भगवान, ये कैसा चमत्कार है? क्या मेरे आसपास कोई भूत है?
तुम तो डर गए बच्चे, मैं कोई भूत नहीं हूँ, मैं तो तुम्हारा जादुई छाता हूँ। तुमने अभी अभी कहा तुम्हें कचौड़ी चाहिए, तो इसलिए मैंने तुम्हें कचौड़ी दे दी। तुम जो चाहो मुझसे मांग सकते हो। क्या वाकई में तुम जादुई छाते हो? जो मैं कहूँगा तुम वो सब करोगे? हाँ मेरे आका, जो तुम कहोगे मैं वही करूँगा। अच्छा, तो क्या तुम उन छोटे कुत्ते के पिल्लों के लिए घर बना सकते हो? देखो, तेज बारिश में वो कैसे भीग रहे हैं। बिल्कुल, मैं ये कर सकता हूँ, ये देखो।
तभी रामू देखता है कि वह सारे छोटे पिल्ले एक छोटे से घर के अंदर हैं। रामू बड़ा खुश होता है और उस छोटे से घर को उठाकर एक पेड़ के नीचे रख देता है। फिर वह जादुई छाते से बोलता है कि वह इन कुत्तों के पिल्लों के लिए गरम-गरम दूध और खाना दे दे। जादुई छाता तुरंत कुत्तों के लिए गरम-गरम दूध और खाना ले आता है। यह देखकर रामू बहुत खुश होता है।
तुम तो बहुत खुश लग रहे हो और इस खुशी में तुम भूल गए हो कि तुमने अभी-अभी मुझसे गरम कचौड़ियां मांगी थी। तुम्हारी माँ तुम्हारा इंतजार कर रही हैं। चलो जल्दी से उन्हें गरम-गरम कचौड़ियां खाने के लिए दो। अरे हाँ, ये तो मैं भूल ही गया। तो चलो फिर घर चलते हैं।
तभी रामू देखता है कि छाता हवा में उड़ने लगा है और वह उड़ता हुआ घर पहुँच गया। उसके कपड़े बिल्कुल सूखे हुए थे और उसका सामान बिल्कुल सही सलामत था। जादुई छाता घर पर जाकर अपने आप बंद हो जाता है और रामू गरम-गरम कचौड़ी ले जाकर अपनी माँ को देता है। गरम-गरम कचौड़ी? अरे यह कहाँ से ले आया?
तू कभी कुछ नहीं मांगती माँ, बस मेरा दिल किया कि आज तेरे लिए कचौड़ी लेकर चलूं, तो इसलिए ले आया।
रामू की माँ खुशी-खुशी वह कचौड़ियां प्लेट में निकाल देती है। रामू और उसकी माँ दोनों वह खाने लगते हैं। तभी उनके दरवाजे पर दस्तक होती है। अरे रामू बेटा, तू घर पर है? मेरा एक काम करेगा? मेरा घर इतनी तेज बारिश में टपकने लगा है और तुम्हारे चाचा जी घर पर नहीं हैं। क्या तुम एक बरसाती खरीद कर ला सकते हो?
हाँ हाँ चाची, क्यों नहीं।
रामू छाता घर से लेकर बाहर निकल जाता है। तभी जादुई छाता उसे याद दिलाता है।
तुम तो बड़े ही भुलक्कड़ हो। जब तुम्हारे पास है जादुई छाता, तुम क्यों हो रहे हो परेशान? चाची के लिए हो जाएगा अभी अभी बरसाती का इंतजाम।
तभी रामू के हाथ में एक बड़ी सी बरसाती आ जाती है। वह ले जाकर चाची को दे देता है। अरे बेटा, तुम तो बड़ी जल्दी ले आए।
अब एक काम करो जल्दी से, इसे घर की छत पर फैला दो और ध्यान से देखो छत कहीं से कच्ची ना हो।
तुम बिल्कुल फिक्र मत करो चाची, अभी लगा देता हूं तुम्हारे घर पर बरसाती। अरे वाह, तुम तो मेरी बोली बोल रहे हो। चलो तो फिर चाची के छत को पक्का कर देते हैं।
काम खत्म होने के बाद रामू घर आता है तो उसकी माँ उससे उस छाते के बारे में पूछती है।
मां, मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहता हूं। ये छाता कोई मामूली छाता नहीं है, एक जादुई छाता है। ये एक बाबा ने मेरी मदद के लिए मुझे दिया है।
जादुई छाता? तुझे सारी दुनिया में एक मैं ही बेवकूफ बनाने के लिए मिली हूं क्या? अच्छा, सच सच बता, ये छाता तुझे किसने दिया है?
माँ माँ ही होती है, कभी भी एक बारी पर बच्चों की बात पर विश्वास करते ही नहीं है। मैं एक जादुई छाता हूं और मैं मदद के लिए आया हूं और मुझे बहुत खुशी होगी मैं आप लोगों की मदद करूंगा। तो क्या तुम मेरी माँ की बीमारी भी ठीक कर सकते हो? देखो तो पिछले पंद्रह दिन से इनका बुखार है कि उतर ही नहीं रहा।
उधर रामू की माँ हैरानी से कभी रामू को तो कभी जादुई छाते को देख रही थी। जादुई छाता दो तीन बार रामू की माँ के ऊपर से घूम जाता है और देखते ही देखते वह बिल्कुल ठीक हो जाती है। अपने आप को देखने के बाद, मैं तो मैं तो एकदम ठीक हो गई हूँ। अब मुझे अच्छा लग रहा है, कमजोरी भी नहीं लग रही। तुम तो सचमुच में जादुई छाते हो।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया माँ, आपने मुझे फिर से बताया कि मैं एक जादुई छाता हूं। <laughs>
जादुई छाते की बात सुनकर सब लोग हंसने लगते हैं। अगले दिन बारिश रुक जाती है। रामू और उसकी माँ बड़े खुश होते हैं।
अच्छा माँ, मैं काम पर जा रहा हूं। मैं भी रामू की मदद के लिए जा रहा हूं।
ठीक है, आराम से जाओ और शाम को टाइम से घर आ जाना। बारिश रुकने से सभी लोग खुश हैं। धीरे धीरे सड़कों पर से पानी भी खत्म हो जाता है। रामू बस स्टॉप पर जाकर अपना सामान रख लेता है और तभी वहां दो तीन लोग आते हैं और रामू से बूट पॉलिश करवाने लगते हैं।
जल्दी जल्दी आज चलाओ, मुझे ऑफिस को देर हो रही है, मेरी बस आने वाली है। अभी लो।
तभी रामू हाथ में कपड़ा उठाता है और वह कपड़ा देखते ही देखते जूते को चमका देता है। रामू छाते की तरफ देखता है तो छाता मुस्कुराकर रामू की तरफ आंख मार देता है। जल्दी जल्दी रामू सभी के बूट पॉलिश कर देता है और फिर पैसे अपने पास रखे हुए डब्बे में रख लेता है। तभी वहां पर दो तीन बड़े लड़के आकर रामू को परेशान करने लगते हैं और एक लड़का उसके डब्बे को उठा लेता है और उसमें से पैसे भी।
मुझे मेरा डब्बा वापस करो और, और मेरे पैसे भी।
ओहो, देखो तो कैसे अपना डब्बा और पैसे मांग रहा है। जा, नहीं देता तुझे तेरा डब्बा और पैसे। बता, तू क्या कर लेगा? चलो भाई लोग, आज की चाय का इंतज़ाम तो हो गया। मुझे मेरा डब्बा वापस करो। अगर वापस नहीं किया तो क्या कर लोगे? पिद्दी भर के लड़के, तुम हमारा कुछ नहीं कर सकते।
रामू रोकर छाते की तरफ देखता है। छाता आंख बंद कर उसे इशारा करता है और फिर रामू में इतनी ताकत आ जाती है कि वह उन लड़कों से अपना डब्बा और पैसे छीन लेता है और उनसे भिड़ जाता है। देखते ही देखते रामू सबको धूल चटा देता है।
जाओ और जाकर मेहनत से पैसे कमाओ।
तभी उनमें से एक लड़का रामू के छाते को उठाता है और वह सब लोग वहां से भाग जाते हैं। रामू उनके पीछे काफी दूर तक भागता है, लेकिन वह उन लोगों को पकड़ नहीं पाता। रामू वापस अपने सामान के पास आ जाता है और अपने जादुई छाते को याद करके रोने लगता है।
मेरा जादुई छाता लगता है तुम्हारा और मेरा साथ बस इतना ही था।
उधर वह सब लड़के एक गली में पहुंच जाते हैं। तभी वह जादुई छाता अपने आप खुल जाता है और उन लड़कों से,
कितनी गलत बात है, तुमने उस बेचारे रामू को ऐसे ही परेशान किया। उससे जो मार पड़ी वो तो बहुत कम थी, लेकिन अब तो तुम्हारी कुटाई होने वाली है, वो तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे।
वह सब छाते को बोलता हुआ देखकर घबरा जाते हैं। तभी छाता गोल गोल घूमकर उन लोगों की बहुत पिटाई करता है। वह सब हाथ जोड़कर जादुई छाते से माफी मांगते हैं। तब जादुई छाता उनसे कहता है कि रामू की तरह तुम भी मेहनत करो और अच्छे बच्चे बनो। फिर जादुई छाता उनकी मरहम पट्टी भी कर देता है और फिर सारे लड़के छाते को लेकर आते हैं और रामू को दे देते हैं।
हमें माफ कर दो, हमें सबक मिल गया है। अब हम भी तुम्हारी तरह मेहनत करके पैसे कमाएंगे। और ये लो अपना छाता।
रामू छाते को लेकर गले से लगा लेता है।
मुझे लगा मैंने तुम्हें खो दिया। <laughs> एक तो तुम डरते बहुत हो। मत भूलो मैंने तुम्हें चुना है, तुमने मुझे नहीं, इसलिए मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगा।
इस तरह जादुई छाते की मदद से रामू बहुत से गरीब लोगों की मदद करता है और एक दिन धीरे धीरे उसके पास अपनी एक जूतों की अच्छी सी दुकान होती है। पर आज भी वह जादुई छाता रामू के पास होता है।